वेलकूम तू आसियान आर्ट, प्लीज सब्स्क्राइब, लाइक, शेर, एंड फॉलो एस्रावएकूम मैं हूँ आसियान हो रहा हूँ देख रहे हैं आसियान आर्ट आज हम स्मोकिंग एंब्राइट्री के इस बीजिक स्रेट्ट को गुनाने का तरीक सीखेंगे अब यहाँ पे हम स्मोकिंग के लिए इसकी पेट्रीन की ड्रॉप्टिंग करेंगे यह हम मारकर से करेंगे ताब के आपको क्लियरनेस रा सके यहाँ पे इसकी लंबाई हमने लिए है साथ इंच और इसकी चोड़ाई हमने लिए है दस इंच अब यहाँ पे हम हाफ इंच की मार्किंग करेंगे यहाँ पे हम 0.5 इंच पर निशान लगाएंगे इस पूरे 7 इंच पर हम इसी तरह से हाफ इंच की मार्किंग करनेंगे अब यहाँ पे जो इसके हमने चोड़ाई रखी हैं 10 इंच यहाँ पे भी हम हाफ इंच की मार्किंग कर लेंगे हम 0.5 इंच पर निशान लगाएंगे तो यहाँ पे भी हमने एक इंच का हाफ लिया है जो के 0.5 आ रहा है इसी तरह से हम हाफ इंच पर निशान लगा लेंगे हम इसी तरह से इस मार्किंग को हमने इसके चारों साइडों पर करना है यहनी लंबाई में भी हम दोनों साइड में इसकी मार्किंग करेंगे और छोड़ाई में भी इसकी दोनों साइडों पर हमने सेम हाफ इंच की मार्किंग करनी है झाल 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 अब यहां पर इसकी मार्टिंग कंप्लीट हो चीकी है अब इन दोनों पॉइंट को हमने आपस में मिलाना है यहां पर इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हमने लाइन ड्रा करनी है और इसी तरह से इन पॉइंट को आपस में मिलाते जाएंगे यहां पर पहले हम इसकी लंबाई में यू लाइन लगा लेंगे झाल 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 करका लिए झाल इसी तरह से इस की ज्वडाईं में लैइन लगानी है तो इसके इस पॉंट को हमने इस पॉंट से मिलाना है और इसी तरह से इस पॉंट को मिलाते हुए हम हाफ इंज की बॉक्स बना लेंगे झाल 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 यहां पर इसकी ड्राफ्टिंग कम्प्लीट हो चीकी है अब इसके बाद हमने इसके अंदर स्मोकिंग करनी है झाल अब यहां पर जो हमने हाफ इंच कम बॉक्स बनाया है इसके एक कोर्णर से दूसरे कोर्णर तक हमने यहां पर इस तरह से सिंपल स्टिच लेना है और इसको आपस में जोड लेना है अब इसी तरह से हमने इस लाइन में सिंपल स्टिच लेना है अब यहां पर हम से इक कोगर की तरफ निकाल लेंगे और बॉक्स के इस गॉर्नर से हमने यहां पर स्टिच लेना है इसको यूं मिला लेंगे अब इसी तरह से यह जो नीचे बॉक्स हैं यहां पे भी हम सिंपल स्टेच लेंगे और इसको सिंपल स्टेच के साथ ही इस दूसरे बॉक्स के साथ मिला लेंगे अब फिर से हमने उबर की तरफ इस तरह से स्टेच लेना है और इसको अबस में मिला लेना है अपसेम इसी तरह से हमने एक स्टेश्टी उपर की तरफ लेना है और एक स्टेश्ट नीचे की तरफ लेना है झाल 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 अब यहाँ पे इसकी हमने सेकेंड लाइन स्टार्ट करनी है तो जो सेंटर में हमने इसका स्टेच लिया है उसी के नीचे हमने इसका स्टेच लेना है और इसके सेंटर में हमने वोक्स बनाना है अब यहाँ पे जो इसके नीचे सेंटर का स्टिच है उसी हिसाब से हमने दोबारा स्टिच लेना है इसको इस तरह से आपस मिला लेंगे और पिर उसी तरीके से हमने नीचे के बॉक्स को भी स्टिच के साथ मिला लेना है यहां पर इसके सेंटर में हमारे पास बॉक्स बनेगा इसको हमने सेम इसी तरीके से कंप्लीट करना है झाल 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 यहां झाल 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 अब यहां पे चुमने सेंडर का स्टेश लिया इसी हिसाब से हमने इस लाइन को भी कम्प्लीट कर लेना है झाल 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 यहाँ पे इसको हमने कम्प्लीट कर लिया है यह हमारे पास मुखी यह रेटर को बेशिक स्टेच है thank you for watching don't forget to subscribe like share and comment down you